काफी सारे लोग मुझसे ये पूछते हैं कि हम duty करते समय पुलिस ओफिसर की वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं या नहीं? इसी तरह से जो other government officers हैं आप duty करते समय उनकी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं या नहीं? तो गाइस मही शान और आज की इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं देखे duty करते समय आप किसी पुलिस ओफिसर की वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं या नहीं? इसका कोई specific answer नहीं है इंडिया के कुछ states तो ऐसे हैं जहां पर पुलिस ओफिसर की duty करते समय वीडियो शूट करना allow है, legal है उस पर law भी बना हुआ है लेकिन कुछ states ऐसे हैं जिसमें इस पर कोई clear law नहीं है For example आप केरला को ले लीजिए केरला पुलिस एक्ट 2011 section 33 subsection 2 में ये साफ साफ कहा गया है कि पुलिस और पब्लिक आडियो या वीडियो या electronic record रख सकती है कोई भी पुलिस अधिकारी किसी पब्लिक या private बिलेस पर की गई किसी भी पुलिस कारवाई ये activity के किसी भी audio या video या electronic record को legally बनाने से जनता के किसी भी member को नहीं रोख सकता है इसी तरह से कलकता हाई court ने 2008 में एक फैसला सुनाया कि पुलिस आफिसर मुबाइल नहीं छीन सकता है सिर्फ इसलिए कि ड्यूटी करते समय उसका video record किया गया है यहाँ पर आप एक simple सा funda धियान में रखिए कि अगर कोई police officer आपसे रिश्वत ले रहा है या कोई illegal activity कर रहा है तो आप उसका video record कर सकते हैं लेकिन अगर कोई police officer कोई illegal काम नहीं कर रहा है तो आपको उसका video record नहीं करना चाहिए चलिए हम बात करते हैं कि अगर आप किसी police officer का video record करते हैं तो आपके खिलाफ किया action ले सकता है आम तोर पर जब भी आप duty करते समय किसी भी सरकारी करमचारी या police officer का video record करते हैं तो आपके खिलाफ IPC section 186 के तहट case file करता है IPC section 186 में कहा गया है कि आप जानबूच कर किसी भी सरकारी करमचारी या public servant की duty में बाधा नहीं डाल सकते हैं नहीं आप ऐसा कोई काम कर सकते हैं जिससे उसकी duty में बाधा पड़े तो जब आप किसी भी police officer का video record करेंगे तो इससे उसकी duty में बाधा आएगी और वो आपके खिलाफ IPC section 186 के तहट case file कर सकता है जिसमें इल्जाम साबित हो जाने पर आपको तीन महीने तक की सजा या 500 रुपेगर जुर्माना या तीन महीने की सजा और जुर्माना दोनों हो सकता है इसके साथ साथ ही आप एक चीज और ध्यान रखिए कि हर चीज हर काम legal होता है जब तक कि कोई law बना करके उसको रोक न दिया जाए तो अगर किसी state में कोई clear law बना हुआ है कि आप video या audio किसी police officer की duty करते समय record नहीं कर सकते हैं तो वहाँ पर आपको record नहीं करनी चाहिए लेकिन जहाँ पर कोई clear rule नहीं बना हुआ है या फिर clear rule बना हुआ है कि आप video record कर सकते हैं तो वहाँ पर आप audio video record कर सकते हैं तो अगर कोई police officer कोई illegal activity करता है जैसे कि आप से रिश्वत मांगता है या कोई आपका गलत चालान काटता है तो आप उसका video बना सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसको like करिए अपने friends के साथ share करिए और अगर आपके मन में कोई question है तो आप नीचे comment करके पूर सकते हैं